स्टूडेंट्स कैसे हैं? आफ्टर ट्वेल्थ पांच ऐसी सरकारी जॉब्स जो आसानी से आपको मिल सकती हैं और बहुत बड़ी लेवल की जॉब है। जी हाँ, ऐसी आसान government jobs की बात करने वाला हूँ। आसान का मतलब जिनमें वो एग्ज़ाम्स जो आप आसानी से क्रैक कर सकते हैं और वहाँ पर ज़्यादा इंटरव्यू की टेंशन भी नहीं होती। ऐसे कौन से एग्ज़ाम हैं जिनकी आपको तैयारी करनी चाहिए अगर आप चाहते हैं कि आपको sarkari naukri मिले। तो let's get started. Doubtnut पर आपको मिलता है दोस्तों मैथमेटिक्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी के डाउट का सफाया। आपको बस क्वेश्चन की फ़ोटो खींचनी है, क्रॉप करना है और then उसको क्लिक करेंगे तो आपको तीन सेकंड के अंदर वीडियोस मिल जाएंगी। सो यहाँ पर बहुत ही आसान है, आज ही डाउनलोड कर लीजिए। Six to twelfth, NEET, J E E और मैथ्स एडवांस के साथ साथ। सो आज ही डाउनलोड करिए डाउट। जी हाँ गाइज, my self गौरव भारद्वाज और अपने इस चैनल पर आपको government jobs के रिगार्डिंग नई नई अपडेट्स मिलती रहती हैं। आप चैनल पर नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी वेबसाइट पर भी क्लिक कर कर विजिट कर लीजिएगा। जी हाँ, सबसे पहली जॉब्स आती है भारतीय रेलवे। इंडियन रेलवे में काफ़ी सारी वैकेंसीज ऐसी हैं, जो पोस्ट ऐसी हैं जहाँ के लिए वैकेंसीज निकलती हैं और हर साल निकलती हैं, कभी कभी एक साल के गैप में निकलती हैं। अगर आप उनकी तैयारी अच्छे मन से कर लेते हैं तो आफ्टर ट्वेल्थ ही उसको क्रैक कर सकते हैं। उसमें आती है आपका टिकट कलेक्टर हो गया, लोको पायलट हो गया और रेलवे क्लर्क। ये तीनों वैकेंसीज जो हैं आफ्टर ट्वेल्थ ही आप फिल कर सकते हैं। इनकी अगर मैं बात करूं तो इनमें आपको पहले क्या था, इंटरव्यू था, लेकिन अब इंटरव्यू समाप्त कर दिया है रेलवे में। अब दो एग्ज़ाम होते हैं, पहले प्री फिर मेन। अगर आप ये दोनों एग्ज़ाम क्रैक कर लेते हो तो आसानी से आप government jobs पा सकते हो। सेंट्रल मिनिस्ट्री की जॉब होती है, स्टार्टिंग सैलरी तीस से चालीस हज़ार और दुनिया भर के इंसेंटिव्स और दुनिया भर की आपको फैसिलिटीज़ मिलती है और देश भर में आप ट्रेन में बिल्कुल फ्री घूम सकते हैं, आपकी पूरी फैमिली। जी हाँ, ये सारी सुविधाएं आपको मिल सकती हैं। तो अगर आप चाहते हैं रेलवे में अप्लाई करना तो आप ज़रूर अप्लाई करिए और इसके लिए सारी बताइए, मैं अलग से वीडियो आपको प्रोवाइड करा दूंगा या बना रखी है मैंने। नंबर दो पर आता है जिसे हम कह सकते हैं इंडियन आर्मी। इंडियन आर्मी में जाने का सपना काफ़ी बच्चों का होता है और ये बहुत ही आसान और बहुत ही बढ़िया जॉब होती है। इंडियन आर्मी के लिए भी आपको इंटरव्यू का कोई चक्कर नहीं है, आपको बस तीन चीज़ पर फोकस करना है। अगर आप अभी ट्वेल्थ पास आउट कर चुके हो या अभी कर रहे हो तो आपके लिए ये वीडियो बहुत खास है। आपको आर्मी में जाना है तो आपका एक तो फिजिकल अच्छा खासा होना चाहिए, आप अपना थोड़ा बहुत एक्सरसाइज अपनी कर लेंगे, अपना फिजिकल अच्छा बना लेंगे, थोड़ी सी अपनी दौड़ दौड़ जो आपकी है वो आप अच्छी कर लेंगे मॉर्निंग में, तो आपका फिजिकल स्ट्रेंथ आपकी अच्छी है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। नंबर दो, मेडिकल की दृष्टि से भी आपकी एज के मोस्ट ऑफ स्टूडेंट जो है वो फिट एंड फाइन होते हैं, तो आपका आराम से हो जाएगा। कुछ हाइट का इशू रहता है, पाँच नौ की हाइट चाहिए होती है, आपका आइज़ विजन नौ बाई नौ या छः बाई नौ का होना चाहिए, बाकी आपको कोई भी डिजीज़ नहीं होनी चाहिए। अगर आप ये तीन चीज़ें तो आप अप्लाई कर सकते हैं। दो तरह से यहाँ पर भर्ती होती है। जिन बच्चों के पास एन सी सी रही है उनको रिटर्न एग्ज़ाम देने की ज़रूरत नहीं है, वो केवल डायरेक्ट ही अप्लाई कर सकते हैं और फिजिकल देकर जी डी ग्रुप से वो जॉब पा सकते हैं। लेकिन जिनके पास एन सी सी नहीं थी उनको केवल एक एग्ज़ाम देना है और कहीं भी कहीं पर तो ये डायरेक्ट भर्ती भी होती है बिना एग्ज़ाम के। तो आराम से अट्ठाईस से तीस हज़ार सैलरी मिलती है, सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब होती है। और आपको पता है कि पूरे भारत में केवल एक ही ऐसी गवर्नमेंट जॉब है जहाँ पर पेंशन है और वो है आपकी आर्मी। बाकी किसी भी फील्ड में कोई पेंशन रिटायरमेंट के बाद नहीं है। नंबर तीन पर अगर मैं बात करूं तो यह जॉब इन इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट, बिजली घर, बिजली डिपार्टमेंट में आप, बिजली विभाग में आप अगर जॉब चाहते हैं, ये भी बहुत आसान और बहुत बढ़िया जॉब होती है। जी हाँ, अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर नौकरियाँ अलग अलग पोस्ट पर निकलती हैं। अगर आपने I T I कर रखा है तो यहाँ पर टेक्निकल पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आपने I T I नहीं कर रखा है तो आप यहाँ पर क्लर्क के लिए अप्लाई कर सकते हो। ये भी बहुत अच्छा होता है। यहाँ पर क्या होता है, आपका एक रिटर्न एग्जाम और एक इंटरव्यू, यहाँ पर मेंस का कोई चक्कर नहीं होता। स्टेट लेवल की गवर्नमेंट होती जॉब होती है और इनकी पर्टिकुलर वेबसाइट पर जाकर आप चेक करेंगे तो वैकेंसीज आपको वहीं पता लगेंगी। तो हर स्टेट का जो विद्युत विभाग है, जो आपका इलेक्ट्रिसिटी कॉरपोरेशन है, आप उसमें विजिट करिए, उनकी वेबसाइट पर सर्च करिए। जैसे यू पी है, दिल्ली बोर्ड है, तो अलग अलग, तो वहाँ पे आपको उनकी लेटेस्ट जॉब्स वगैरह मिल जाएंगी, उनके लिए अप्लाई करें। उनका कभी कभार तो डायरेक्ट भर्ती होती है, कभी कभार रिटर्न एग्जाम होता है, इसके बाद सीधा इंटरव्यू और आपका सिलेक्शन। तो ज़्यादा टफ नहीं आता, ईजी एग्जाम रहता है और आप इसे आसानी से क्रैक कर सकते हो। तो नंबर एक बताया मैंने आपको रेलवे, नंबर दो मैंने आपको बताया, जी हाँ मैंने क्या बताया आपको, आर्मी, और नंबर तीन आपको मैंने बताया जिसमें हम कह सकते हैं बिजली विभाग। जी हाँ, नंबर चार आती है आपकी स्टेट की राज्य सड़क परिवहन यानी कि स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट। जी हाँ, आप जानते हैं बसेस वगैरह चलती है हर स्टेट में, तो हर स्टेट की अपनी बस की सुविधा होती है, ठीक है। उनके लिए वैकेंसी निकलती है। ट्वेल्थ के बाद आप अपनी राज्य सड़क परिवहन निगम के लिए अप्लाई करें और यहाँ पर बहुत सारी वैकेंसीज निकलती है हर साल। और सबसे बड़ी बात है कि आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस अच्छा खासा हो बस, और आपको कभी कभार तो डायरेक्ट ही भर्ती हो जाती है आपको इंटरव्यू बेसिस पर, और कभी कभार केवल एक एग्ज़ाम आपका होता है। तो ये भी आसान जॉब में आती है। लेकिन इनकी वजह क्या है कि इनके बारे में, जैसे विद्युत विभाग हो गया या आपका ये सड़क निगम परिवहन निगम हो गया, इनके बारे में बच्चों को पता नहीं होता। क्यों? क्योंकि इनकी जर्नल गूगल पर आपको नहीं मिलेंगी। अगर आप सर्च करोगे, आपको पर्टिकुलर इनकी वेबसाइट पर जाकर सर्च करना पड़ेगा। हर स्टेट की अपनी वेबसाइट बनी होती है इन सब चीज़ों की, आप उन पर जाकर विजिट करें, वहाँ पर आपको लेटेस्ट वैकेंसी मिलेगी, वहीं से ही आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। और आप गिनती की बीस, पचास, सौ, दो सौ जो भी वैकेंसी निकलती है, बहुत कम लोग अप्लाई करते हैं और आपका सिलेक्शन निश्चित ही हो जाएगा। सबसे बड़ी बात यह है कि आपके टेंथ में, ट्वेल्थ में इन सभी के लिए कितने परसेंट मार्क्स रहे हों कोई मैटर नहीं करता। तो ये बताया मैंने आपको, चार वैकेंसीज आपकी हो चुकी है। बात करते हैं लास्ट पांचवी वैकेंसी की। जी हाँ, ये आती है आपकी स्टेट पुलिस। अगर आप अपनी स्टेट पुलिस के लिए, जैसे दिल्ली पुलिस भी वो सेंट्रल में आती है, बाकी हर स्टेट की पुलिस के लिए वैकेंसीज निकलती हैं हर साल। जैसे अभी यू पी में पचास हज़ार वैकेंसी निकली थी और आपको पता है कि बहुत सारे युवाओं ने उसमें भाग लिया और मेरे कुछ स्टूडेंट भी उसमें सेलेक्ट हो चुके हैं।
बहुत सिंपल था, आपको एग्ज़ाम क्रैक करना था, थोड़ा सा फिजिकल करना था। तो जो बच्चे आर्मी के लिए तैयारी कर रहे हैं वो आपका पुलिस का भी एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हैं। तो दोनों के लिए कॉमन चीज़ें आती हैं, जैसे फिजिकल कॉमन रहता है, थोड़ा बहुत दाएं बाएं रूल रहते हैं, बाकी मेडिकल कॉमन रहता है, ठीक है। और आपका जो एग्ज़ाम होता है वो भी लगभग लगभग कॉमन ही रहता है। और सबसे बड़ी बात यह है, ट्वेल्थ के बाद पुलिस के लिए, कांस्टेबल के लिए जो एग्ज़ाम होता है वो टेंथ बेस का एग्ज़ाम होता है, तो आप उसे आसानी से क्रैक कर लोगे अगर आप एक एवरेज स्टूडेंट हो। तो ये पांच वैकेंसीज मैंने आपको आपको बताई, रेलवे की बताई, सड़क परिवहन की बताई, आपको मैंने बिजली कॉर्पोरेशन की बताई, आपको मैंने आ, जी हाँ आपको आर्मी की बताई और आपको मैंने पुलिस की बताई। ये पांच वैकेंसीज के लिए आप अगर अप्लाई करते हैं तो अगर दस जने अप्लाई करते हैं तो उसमें से आठ की जॉब तो लगी जाएगी। जी हाँ, निश्चिंत ही मैं बता रहा हूँ आपको। तो कैसी लगी मेरी वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर आप कहेंगे तो इसमें से किसी पर्टिकुलर पर इनिशियल में अलग से वीडियो भी आपके लिए प्रोवाइड करा दूंगा। अगर मैं बेस्ट बात करूँ इन सभी में से बेस्ट मुझे कौन सी लगती है, तो इन सभी में से मुझे बेस्ट जो लगी वो एक तो रेलवे की और एक आपकी विद्युत विभाग की। ये दोनों वैकेंसीज मुझे बेस्ट लगती हैं। सबसे बड़ी बात है यहाँ पे आपको सिटिंग जॉब मिलती है, टी सी को छोड़कर और लोको पायलट को छोड़कर सिटिंग जॉब मिलती है, और आपको सैलरी अच्छी खासी मिलती है। और उसके अलावा जो क्वार्टर की सुविधा है या बहुत सारी ऐसी सुविधाएं हैं जो आपको मिल जाती हैं जो कि अदर जॉब्स में नहीं मिल पाती, ठीक है। तो आज ही अप्लाई करें, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको कौन सी बढ़िया लगी। मेरी वेबसाइट पर विजिट करें, इंस्टाग्राम पर फॉलो करें और चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप नए हैं तो।